35 साल पहले आज ही के दिन भारत लॉट्स में वर्ल्ड कप चेंपियन बना था 35 जून 1913 का दिन भारती खेलों के इत्यास में कभी न भून ले वाला दिन है वेस्टेंडिस पर भारत ने फाइनल में 43 रनों से हैरत अंगेज जीत डर्च कर पहली बार क्रिकेट वर्ड कप पर कबजा जमाया था पूरे टोनामेट में भारती टीम ने उमीदों के वीपरी चोकाने वाला प्रोदेशन कर आस्टेलिया, इंग्लेंड और वेस्टेंडिस जैसे दिगगर टिमों को दूल चटाते हुए विश्व चैंपियन बन कर दिखाया था फाइनल में भारत का मुकाबला दो बार खिता भी जीतने वाली वेस्टेंडिस की टीम से था वेस्टेंडिस ने भारत को सिर्फ 113 रन पर समिट दिया वेस्टेंडिस के लिए यह कोई बड़ा लक्ष नहीं था लेकिन बलविंदर सी संदु ने गौटन ग्रीनीज को सिर्फ एक रन पर बोल्ट कर भारत को जबर जच सफलता दिलाई आलाकि इसके बाद वीमियन रिचर्ड्स ने ताबर दो बले बाजी करते हुए 33 रन ठोग डाले इसी दोरन रिचर्ड्स ने मदनलान की गेंद पर अचानक मिड़ विकेट तरफ एक उचा सोट खेला और कपिल ने उसके पीछे की तरफ लंबी दोड लगाते हुए एक अधभूत कैस लपक लिया रिचर्ड्स का आउट होना था कि वेस्टेंडीस की पारी बिखर गई और आखिरकार पूरी टीम 140 रन पर सिमट गई मदनला ने 31 रन पर 3 विकेट, मोहिंदर अमर्नाथ ने 12 रन पर 3 विकेट और संदु ने 32 रन पर 2 विकेट लेकर लोईड के दुरंदरों को द्वस्त कर दिया था अमर्नाथ सेमी फैनल के बाद फैनल बे भी अपने ओल्ड राउंडर प्रजेशन में मैन आफ दिमेज रहे इस एतिहासिक सफलता के बाद टीम इंडिया ने महेंदर सी दोनी की कपतानी में 28 साल बाद 2011 में 12 वर्ल्ड कप जीतने का कारनामा किया इस तरह की खबरे देखने के लिए आप हमारी चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब कीजिए और नौटिफिकेशन बेल ओन कीजिए धन्यवाद